Hello friends, welcome to my channel Subh Lakshya. Friends, in this video we are going to discuss about a conversation between mom and son about breakfast. दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है, ये वीडियो है English conversation का वीडियो, जो एक माँ और बेटे के बीच में होता है सुबह के नाश्ते को लेके, breakfast को लेके। और दोस्तों, ये वीडियो आपको हेल्प करेगा आपके English को इम्प्रूव करने में। तो चलिए दोस्तों, हम लोग आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। तो आज का जो हमारा वीडियो है, इस वीडियो में दो कैरेक्टर हैं, एक माँ है और एक बेटा है। बेटे का नाम है जस्टिन। इन दोनों के बीच में breakfast को लेके, यानी सुबह के नाश्ते को लेके आपस में बातचीत होता है। और सबसे पहले माँ बोलती है, तो Mom बोल रही है, what will you have for breakfast Justin. Mom बोल रही है कि what will you have for breakfast Justin, तुम नाश्ते में क्या लोगे Justin. What will you have, तुम क्या लोगे, फॉर breakfast नाश्ते में, जस्टिन जस्टिन। Mom बोल रही है कि तुम नाश्ते में क्या लोगे जस्टिन। तो जस्टिन बोलता है, um, I am not sure as I am not hungry mom. Justin बोल रहा है उम। उम का मतलब यहाँ पे कुछ नहीं होगा, ये एक प्रकार का साउंड है। जब भी हम लोग आपस में बातचीत करते हैं तो कभी क्या होता है, कभी-कभी हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग आवाज़ सिर्फ निकालते हैं, जैसे नहीं बोलते हैं हम्म, हाँ, ओ, तो इस तरह से हम लोग सिर्फ साउंड्स निकालते हैं, इसका कोई सेंस नहीं होता है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे जस्टिन केवल साउंड्स यहाँ पे निकाला है उम, इसका कोई सेंस नहीं है। I am not sure, मुझे यकीन नहीं है। श्योर का मतलब होता है यकीन, मुझे यकीन नहीं है। एज क्योंकि, I am not hungry mom, मुझे भूख नहीं है माँ। हंग्री का मतलब होता है भूख, मुझे भूख नहीं है माँ, या फिर मैं भूखा नहीं हूँ माँ। तो जस्टिन बोल रहा है कि मुझे यकीन नहीं है क्योंकि मुझे भूख नहीं है माँ। कहने का मतलब यह है कि मैं यकीन के साथ नहीं कह सकता हूँ माँ, क्योंकि मुझे भूख नहीं है। जब Mom पूछ रही है जस्टिन को कि तुम नाश्ते में क्या लोगे, तो जस्टिन कहना चाह रहा है कि माँ मैं यकीन के साथ नहीं कह सकता हूँ क्योंकि मुझे भूख नहीं है। मैं नाश्ते में क्या लूँगा ये मैं यकीन के साथ नहीं कह सकता क्योंकि मुझे भूख नहीं है, ये कहना चाह रहा है जस्टिन। फिर Mom बोलती है, हम is everything all right. Mom बोल रही है हम, ये भी एक तरह का साउंड है, कोई सेंस नहीं है। Is everything all right, क्या सब कुछ ठीक है। एवरीथिंग का मतलब होता है सब कुछ, ऑल राइट का मतलब होता है ठीक। Is everything all right, क्या सब कुछ ठीक है, या फिर इसको बोल सकते हैं सब कुछ ठीक तो है ना, सब कुछ ठीक तो है ना, ऐसा भी बोल सकते हैं। या फिर बोल सकते हैं क्या सब कुछ ठीक है। Mom बोल रही है क्या सब कुछ ठीक है। जस्टिन बोल रहा है don't worry, I am perfectly fine, it's just that I am not feeling to eat anything.
जस्टिन बोल रहा है डोंट वरी, चिंता मत कीजिए, I am perfectly fine, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। जस्टिन बोल रहा है डोंट वरी, चिंता मत कीजिए। वरी का मतलब होता है चिंता करना, तो डोंट वरी, चिंता मत कीजिए। I am perfectly fine, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। परफेक्टली का मतलब होता है बिल्कुल, फाइन मतलब ठीक, I am perfectly fine, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इट्स जस्ट दैट, या सिर्फ इतना है, जस्ट का मतलब होता है सिर्फ या फिर बस, या सिर्फ इतना है, आई एम नॉट फीलिंग, मुझे मन नहीं कर रहा है, टू ईट, खाने का, एनीथिंग, कुछ भी, मुझे कुछ भी खाने का मन नहीं कर रहा है। फील का मतलब होता है मन करना या फिर महसूस करना, तो आई एम नॉट फीलिंग, मुझे मन नहीं कर रहा है, टू ईट एनीथिंग, कुछ भी खाने का, एनीथिंग मतलब कुछ भी। जस्टिन बोल रहा है don't worry, I am perfectly fine, it's just that I am not feeling to eat anything. चिंता मत कीजिए, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, यह सिर्फ इतना है कि मुझे कुछ भी खाने का मन नहीं कर रहा है। Mom बोल रही है व्हाट्स द मैटर, क्या बात है, व्हाट्स द मैटर, क्या बात है। जस्टिन बोल रहा है maybe because I overate last night. Justin बोल रहा है मे बी, हो सकता है, बिकॉज क्योंकि, आई ओवरएट लास्ट नाइट, मैं कल रात ज़्यादा खा लिया, यानी मैंने कल रात ज़्यादा खा लिया। ओवर एट का मतलब होता है ज़्यादा खा लेना, लास्ट नाइट का मतलब कल रात या फिर आखिरी रात। तो बिकॉज क्योंकि, आई ओवर एट लास्ट नाइट, मैंने कल रात ज़्यादा खा लिया। जस्टिन बोल रहा है हो सकता है क्योंकि मैंने कल रात ज़्यादा खा लिया। Mom बोल रही है um, I understand but it's not a good idea to skip breakfast, at least consider eating something light. Mom बोल रही है उम, आई अंडरस्टैंड, मैं समझती हूँ, बट लेकिन, it's not a good idea to skip breakfast, नाश्ता छोड़ना अच्छी बात नहीं है। स्किप, स्किप का मतलब होता है छोड़ना, ब्रेकफास्ट नाश्ता, नाश्ता छोड़ना अच्छी बात नहीं है। एटलीस्ट कम से कम, कंसीडर ईटिंग समथिंग लाइट, कम से कम कंसीडर ध्यान दो या फिर विचार करो, कंसीडर का मतलब ध्यान दो या फिर विचार करो, ईटिंग खाने पर, समथिंग लाइट कुछ हल्का, समथिंग का मतलब होता है कुछ, लाइट मतलब हल्का, कुछ हल्का खाने पर विचार करो या फिर कुछ हल्का खाने पर ध्यान दो। तो Mom बोल रही है मैं समझती हूँ लेकिन नाश्ता छोड़ना अच्छी बात नहीं है, कम से कम कुछ हल्का खाने पर विचार करो।
जस्टिन बोलता है ओके, ठीक है। What would that be, वह क्या होगा? जस्टिन बोल रहा है ओके ठीक है, what would be, what would that be, वह क्या होगा? Mom बोल रही है इफ़ यू विश, अगर तुम चाहो, I can get some bread and butter with milk और maybe some toast and butter with milk. Mom बोल रही है इफ़ यू विश, अगर तुम चाहो। इफ़ का मतलब होता है अगर या फिर यदि, विश का मतलब होता है चाहना या फिर इच्छा करना। इफ़ यू विश, अगर तुम चाहो, आई कैन गेट, मुझे मिल सकता है, some bread and butter with milk, दूध के साथ कुछ ब्रेड या बटर, और या मे बी हो सकता है, some toast and butter with milk, दूध के साथ कुछ टोस्ट या फिर बटर। तो Mom बोल रही है अगर तुम चाहो तो मुझे मिल सकता है दूध के साथ कुछ ब्रेड या बटर या फिर दूध के साथ कुछ टोस्ट या बटर, अगर तुम चाहो। फिर जस्टिन बोलता है no mom, that would be too heavy for me, I won't be able to eat it, I would rather prefer a glass of milk. Justin बोल रहा है नो Mom, नहीं माँ, that would be too heavy for me, या मेरे लिए बहुत भारी होगा, टू हैवी बहुत भारी, फॉर मी मेरे लिए, या मेरे लिए बहुत भारी होगा। I won't be able to eat it, मैं इसे नहीं खा पाऊँगा। आई वुड रेदर प्रीफर, मैं बल्कि प्रीफर करूँगा यानी मैं बल्कि पसंद करूँगा, अ ग्लास ऑफ मिल्क, एक ग्लास दूध, मैं एक ग्लास दूध पसंद करूँगा। जस्टिन बोल रहा है नहीं माँ, यह मेरे लिए बहुत भारी होगा, मैं इसे नहीं खा पाऊँगा, मैं बल्कि एक ग्लास दूध लेना पसंद करूँगा। Mom बोलती है perfect, do you want me to add chocolate powder in it? Mom बोल रही है परफेक्ट, अति उत्तम, बहुत बढ़िया। डू यू वांट मी, क्या तुम चाहते हो मुझसे, वांट मतलब होता है चाहना, डू यू वांट मी, क्या तुम मुझसे चाहते हो, to add chocolate powder, add chocolate powder यानी चॉकलेट पाउडर मिलाऊं, इन इट इसमें, क्या तुम मुझसे चाहते हो कि इसमें चॉकलेट पाउडर मिलाऊं, ऐड मतलब होता है मिलाना। तो Mom बोल रही है क्या तुम मुझसे चाहते हो कि इसमें मैं चॉकलेट पाउडर मिलाऊं? जस्टिन बोल रहा है oh yes, I would love that, but will it take a lot of time? Justin बोल रहा है ओ यस, ओ हाँ, आई वुड लव दैट, मैं इसे पसंद करूँगा, आई वुड लव दैट, मैं इसे पसंद करूँगा, बट लेकिन, Will it take a lot of time? क्या इसमें बहुत समय लगेगा? जस्टिन बोल रहा है, ओ हाँ, मैं इसे पसंद करूँगा, मैं इसे पसंद करूँगा, लेकिन क्या इसमें बहुत समय लगेगा? अ लॉट ऑफ टाइम मतलब होता है बहुत अधिक समय, टेक मतलब लेना, मतलब इसमें बहुत समय लगेगा। Mom बोल रही है, I am getting it right away, meanwhile you can dress up. Mom बोल रही है, I am getting it right away, मैं इसे कर रही हूँ अभी, मैं इसे अभी कर रही हूँ। I am getting it right away, मैं इसे अभी कर रही हूँ। राइट अवे का मतलब होता है अभी। I am getting it right away, मैं इसे अभी कर रही हूँ। मीन वाइल इस बीच में, मीन वाइल का मतलब इस बीच में, मीन वाइल इस बीच में, यू कैन ड्रेस अप, तुम ड्रेस पहन सकते हो। यू कैन ड्रेस अप, तुम ड्रेस पहन सकते हो। Mom बोल रही है मैं इसे अभी कर रही हूँ, इस बीच में तुम ड्रेस पहन सकते हो। जस्टिन बोलता है, Mom I am not finding my school uniform, please can you help me. Justin बोल रहा है, Mom माँ, I am not finding my school uniform, मुझे मेरी स्कूल यूनिफॉर्म नहीं मिल रही है। माँ मुझे मेरी स्कूल यूनिफॉर्म नहीं मिल रही है, प्लीज़ कृपया, कैन यू हेल्प मी, क्या मेरी मदद कर सकते हैं, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं। जस्टिन बोल रहा है, माँ मुझे मेरी स्कूल यूनिफॉर्म नहीं मिल रही है, कृपया क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं। Mom बोलती है, you will find it in the closet next to your bed. You will find it in the closet next to your bed. You will find it, तुम इसे पाओगे। यू विल फाइंड इट, तुम इसे पाओगे। फाइंड मतलब होता है पाना, तुम इसे पाओगे। इन द क्लोजेट, कोठरी में, तुम इसे कोठरी में पाओगे। क्लोजेट का मतलब होता है कोठरी, तुम इसे कोठरी में पाओगे। नेक्स्ट टू योर बेड, अपने बिस्तर के बगल में, अपने बिस्तर के बगल में, नेक्स्ट मतलब बगल में, अपने बिस्तर के बगल में कोठरी में तुम इसे पाओगे। Mom बोल रही है, you will find it in the closet next to your bed. Mom बोल रही है कि तुम इसे अपने बिस्तर के बगल वाले कोठरी में पाओगे। जस्टिन बोलता है, गॉट इट, समझ गया, थैंक्स, धन्यवाद। Mom बोलती है, ओके ठीक है, हियर इज योर मिल्क, ये रहा तुम्हारा दूध, हरी अप, जल्दी करो। हरी अप मतलब होता है जल्दी करो, हरी अप जल्दी करो। Your school bus will be arriving at the gate in next ten minutes. Your school bus will be arriving, तुम्हारा स्कूल बस पहुँच जाएगा। अराइव मतलब होता है पहुँचना, तुम्हारा स्कूल बस पहुँच जाएगा एट द गेट, दरवाजे पर, इन नेक्स्ट टेन मिनट्स, अगले दस मिनट में। तुम्हारा स्कूल बस अगले दस मिनट में दरवाजे पर पहुँच जाएगा। Mom बोल रही है, okay here is your milk, hurry up, your school bus will be arriving at the gate in next ten minutes. Mom बोल रही है, ठीक है, ये रहा तुम्हारा दूध, जल्दी करो, तुम्हारा स्कूल बस अगले दस मिनट में दरवाजे पर पहुँच जाएगा। जस्टिन बोलता है, यस, हाँ, This is so yummy. Justin बोल रहा है यह बहुत स्वादिष्ट है। This is so yummy, यह बहुत स्वादिष्ट है। यम्मी का मतलब होता है स्वादिष्ट। Thanks Mom, धन्यवाद Mom, यह बहुत स्वादिष्ट है, धन्यवाद Mom, जस्टिन बोल रहा है। Mom बोल रही है I am happy, मैं खुश हूँ। हैप्पी मतलब होता है खुश, मैं खुश हूँ। फाइनली अंत में या फिर आखिरकार, फाइनली का मतलब होता है अंत में या फिर आखिरकार। यू आर फीलिंग, तुम महसूस कर रहे हो। फील मतलब होता है महसूस करना। यू आर फीलिंग, तुम महसूस कर रहे हो। टू हैव समथिंग, कुछ अच्छा, तुम कुछ अच्छा महसूस कर रहे हो। Mom बोल रही है मैं खुश हूँ, आखिरकार तुम कुछ अच्छा महसूस कर रहे हो। जस्टिन बोलता है टाटा, टाटा मतलब टाटा कर रहा है Justin, tata. I am done, मैं कर रहा हूँ। I am done, मैं कर रहा हूँ। Bye mom, bye mom, see you in the evening, शाम को मिलता हूँ। जस्टिन बोल रहा है टाटा, मैं कर रहा हूँ, बाय Mom, शाम को मिलता हूँ। सी मतलब होता है मिलना, see you in the evening, शाम को मिलता हूँ। फिर Mom बोलती है hold on for a second, एक सेकेंड के लिए रुको। Hold on for a second, एक सेकेंड के लिए रुको या फिर कुछ देर के लिए रुको। होल्ड ऑन का मतलब होता है रुकना, होल्ड ऑन मतलब रुकना, फॉर अ सेकेंड यानी एक सेकेंड के लिए या फिर कुछ देर के लिए, एक सेकेंड के लिए रुको। टेक योर लंच बॉक्स, अपना लंच बॉक्स ले लो। टेक मतलब होता है लेना, टेक योर लंच बॉक्स, अपना लंच बॉक्स ले लो। Mom बोल रही है hold on for a second, take your lunch box, रुको थोड़ी देर के लिए, रुको एक सेकेंड के लिए, अपना लंच बॉक्स ले लो। जस्टिन बोल रहा है ओह ओह I totally forgot about it, मैं पूरी तरह से इसके बारे में भूल गया था। आई टोटली, मैं पूरी तरह से, टोटली का मतलब होता है पूरी तरह से, मैं पूरी तरह से, फॉरगॉट भूल गया, अबाउट इट इसके बारे में, मैं इसके बारे में पूरी तरह से भूल गया। व्हाट्स इन इट टुडे, आज इसमें क्या है। व्हाट्स इन इट, इसमें क्या है। टुडे आज, आज इसमें क्या है। जस्टिन बोल रहा है ओह मैं पूरी तरह से इसके बारे में भूल गया था, आज इसमें क्या है। Mom बोलती है योर फेवरेट आलू पराठा, तुम्हारा पसंदीदा आलू पराठा, सैलेड एंड अ बनाना, सलाद और एक केला, तुम्हारा पसंदीदा आलू पराठा, सलाद और एक केला, Mom बोल रही है। जस्टिन बोलता है वाह Mom दैट्स अमेजिंग, वाह Mom बहुत अच्छा है, दैट्स अमेजिंग, या तो लाजवाब है। अमेजिंग मतलब इसको मतलब अच्छा बोल सकते हैं, लाजवाब बोल सकते हैं, या लाजवाब है, बहुत अच्छा है, थैंक यू, धन्यवाद। Mom बोल रही है what about your report card, तुम्हारे रिपोर्ट कार्ड के बारे में क्या। Mom बोल रही है तुम्हारे रिपोर्ट कार्ड के बारे में क्या।
When do you need to return it, when do you need, तुम्हें कब आवश्यकता है, व्हेन डू यू नीड, तुम्हें कब ज़रूरत है, तुम्हें कब आवश्यकता है, टू रिटर्न इट, इसे वापस करने का, इसे वापस करने की तुम्हारी कब ज़रूरत है, कब आवश्यकता है। Mom बोल रही है what about your report card, तुम्हारे रिपोर्ट कार्ड के बारे में क्या। व्हेन डू यू नीड, तुम्हें कब आवश्यकता है, नीड का मतलब होता है आवश्यकता, ज़रूरत, टू रिटर्न, रिटर्न मतलब वापस करने की, इट इसे वाप-, इसे वापस करने की तुम्हारी कब आवश्यकता है। Mom बोल रही है कि तुम्हारे रिपोर्ट कार्ड के बारे में क्या, कब आवश्यकता है इसे वापस करने की। जस्टिन बोल रहा है ओह माय गुडनेस, हे भगवान, ओह माय गुडनेस यानी हे भगवान, थैंक्स फॉर रिमाइंडिंग मी, धन्यवाद मुझे याद दिलाने के लिए। रिमाइंड का मतलब होता है याद दिलाना। थैंक्स फॉर रिमाइंडिंग मी, धन्यवाद मुझे याद दिलाने के लिए। आई टोटली फॉरगॉट इट, मैं पूरी तरह से इसे भूल गया था, मैं पूरी तरह से इसे भूल गया था। टोटली मतलब होता है पूरी तरह से, फॉरगॉट मतलब होता है भूल गया यानी भूलना, फॉरगेट का मतलब होता है भूलना, फॉरगेट का पास्ट फॉर्म है फॉरगॉट। मैं पूरी तरह से भूल गया था। इनफैक्ट दरअसल, today is the last date to return it, today is the last date, आज आखिरी दिन है, लास्ट डेट मतलब आखिरी दिन है, आज आखिरी दिन है, टू रिटर्न इट, इसे वापस करने का, इसे वापस करने का आज आखिरी दिन है। जस्टिन, जस्टिन बोल रहा है ओ my goodness, thanks for reminding me, I totally forgot it, in fact today is the last date to return it. Justin बोल रहा है हे भगवान, धन्यवाद मुझे याद दिलाने के लिए, मैं इसे पूरी तरह से भूल गया था, दरअसल आज इसे वापस करने का आखिरी दिन है। Mom बोल रही है नो प्रॉब्लम, कोई बात नहीं, गेट इट हियर, यहाँ लाओ, इसे यहाँ लाओ, गेट इट हियर, इसे यहाँ लाओ, आई विल साइन इट, मैं इसमें हस्ताक्षर कर दूंगी या फिर मैं इसमें साइन कर दूंगी। Mom बोल रही है no problem, get it here, I will sign it. Mom बोल रही है कोई बात नहीं, इसे यहाँ लाओ, मैं इसमें हस्ताक्षर कर दूंगी, मैं इसमें साइन कर दूंगी। जस्टिन बोलता है टेक दिस, इसे लीजिए, टेक दिस, इसे लीजिए। Mom बोलती है Justin you got to go now, your school bus has arrived. Mom बोल रही है Justin, Justin you got to go now, तुम्हें अब जाना है, जस्टिन तुम्हें अब जाना है, नाउ मतलब होता है अब, तुम्हें अब जाना है। Your school bus has arrived, तुम्हारी स्कूल बस आ चुकी है, तुम्हारी स्कूल बस पहुंच चुकी है। अराइव का मतलब होता है पहुंचना, तुम्हारी स्कूल बस पहुंच चुकी है। जस्टिन तुम्हें जाना है अब, तुम्हारी स्कूल बस पहुंच चुकी है। जस्टिन बोलता है आई एम गोइंग, मैं जा रहा हूँ, बाय Mom, बाय Mom.
Mom बोलती है bye son take care, bye son अपना ध्यान रखना। टेक केयर मतलब होता है ध्यान रखना, अपना ध्यान रखना। जस्टिन फिर बोलता है बाय बाय। तो ये हो गया हमारा Mom और son यानी माँ और बेटे के बीच कम्युनिकेशन English में। तो ये लोग किस प्रकार से English में कम्युनिकेट किए ये आपको यहाँ से समझ में आएगा। आपको यहाँ से कई तरह के अलग-अलग प्रकार के सेंटेंसेस समझ में आएंगे कि English में किस प्रकार के सेंटेंसेस यूज किए जाते हैं, कई तरह के नए-नए वर्ड्स भी देखने को मिले होंगे। तो दोस्तों मुझे लगता है कि आपको काफ़ी हेल्प हुआ होगा आपको अपने English को इम्प्रूव करने में इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और दूसरे लोगों तक भी हमारे वीडियो को शेयर करें ताकि वे भी हमारे वीडियो को देख सकें। तो दोस्तों अब आगे हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। Thank you for watching my video दोस्तों, धन्यवाद।